Bihar में लगातार कोरोना से हालात बिगड़ते जा रहे हैं, स्थिति भयावह होते जा रही है। बढ़ते संक्रमण के चेन को तोड़ने के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 15 मई तक Lockdown लगाया था, लेकिन अब जो बड़ी खबर है आपको दे दें, Bihar में Lockdown की अवधि को बढ़ा दिया गया है। 10 दिनों के लिए और Lockdown Bihar में बढ़ाया गया है। अब 25 मई तक पूरे Bihar में Lockdown रहेगा। देखिए, इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बड़ा फैसला लिया है। Bihar में बढ़ते संक्रमण के चेन पर ब्रेक लगाने के लिए, बढ़ते संक्रमण के चेन को तोड़ने के लिए Lockdown की अवधि और बढ़ाई गई है 10 दिनों के लिए। 25 मई तक संपूर्ण Bihar में Lockdown रहेगा। बाकायदा ट्वीट कर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस बात की जानकारी दी है। आज शाम 4 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर पूरी तरीके से इसके बारे में बताया जाएगा क्या खुले रहेंगे, क्या बंद रहेंगे, क्या कुछ बदलाव हुए हैं। लेकिन जो इस वक्त की बड़ी खबर है, देखिए 25 मई तक Lockdown को बढ़ाया गया है। और जो सबसे बड़ी खबर आपको दे दें, सख्तियां और बढ़ेगी इसमें। देखिए, सरकार ने फैसला लिया है कि संक्रमण के चेन को किसी हालात में तोड़ना है, Lockdown को सख्ती से पालन करवाना है। लेकिन अब जब Lockdown की अवधि बढ़ाई गई है तब Bihar के लोग ये जानना चाह रहे हैं कि Lockdown में क्या खुले रहेंगे, क्या बंद रहेंगे, सख्ती और कितनी बढ़ेगी। तो देखिए, शादी-विवाह से जुड़ी ही सबसे बड़ी खबर आपको हम देने जा रहे हैं। देखिए, अब तक राज्य सरकार ने शादी विवाहों में 50 लोगों को अनुमति दी थी, लेकिन खबर है शादी-विवाह में मात्र 50 लोग के बदले 20 लोग ही शामिल हो पाएंगे। तो इस वक्त की बड़ी खबर है, Bihar में बढ़ते संक्रमण के चैन को तोड़ने के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने यह बड़ा फैसला लिया है। देखिए, Bihar में एक्टिव मरीजों की बात करें तो Bihar में फिलहाल निन्यानवे हजार छह सौ तेईस कुल एक्टिव केस हैं। Bihar में लगातार संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़ते जा रही है। संक्रमण की दूसरी लहर ने Bihar में तबाही मचा रखी है। Bihar के लोग त्राहिमाम कर रहे हैं। अस्पतालों में न बेड है, न ऑक्सीजन मिल रहा है, न वेंटिलेटर मिल रहा है, न जरूरत की दवाइयां मिल पा रही है। और यही वजह है कि नीतीश सरकार सवालों से भी घिरी है कि संक्रमण से लड़ने को लेकर सरकार ने क्या तैयारियां की थी। सीएम नीतीश कुमार ने अब Lockdown लगाया है 15 मई तक, लेकिन Lockdown की अवधि को अब बढ़ा दिया है आज 10 दिनों के लिए। देखिए, 16 मई से 25 मई तक Lockdown की अवधि बढ़ाई गई है, यानी कि कुल 25 तारीख तक Bihar में Lockdown रहेगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का यह बड़ा फैसला है। सीएम नीतीश कुमार का ट्वीट भी हम आपको दिखा रहे हैं एक बार फिर से। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने ट्वीट कर लिखा है, आज सहयोगी मंत्रीगण एवं पदाधिकारियों के साथ Bihar में लागू Lockdown की स्थिति की समीक्षा की गई। Lockdown का सकारात्मक प्रभाव दिख रहा है, अतः Bihar में अगले 10 दिनों अर्थात 16 से 25 मई 2021 तक Lockdown को विस्तारित करने का निर्णय लिया गया है।
तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का ट्वीट है, जो सीएम नीतीश कुमार ने ट्वीट के माध्यम से बिहार के लोगों को बताया है कि संक्रमण के बढ़ते चेन को तोड़ने के लिए Lockdown से मदद मिल रही है, संक्रमण पर ब्रेक लग रहा है और यही वजह है कि 10 दिनों तक के लिए और एक्सटेंशन किया गया है Lockdown में। देखिए, शादी विवाह में जिस तरीके से लोगों की भीड़ जुटती थी, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने ट्वीट कर इससे पहले भी लोगों से अपील किया था कि थोड़ी सी रोक लगा दीजिए। हालांकि उन्होंने निर्देश नहीं दिए थे कि शादी विवाह में रोक लगाए जाएंगे, लेकिन अब जो खबर है मात्र 20 लोग ही शादी विवाह में शामिल हो सकेंगे। राज्य सरकार अब से कुछ ही दिनों के बाद गाइडलाइंस जारी कर सकती है Lockdown 2.0 की, लेकिन खबर है इस वक्त की 20 लोग ही मात्र अब शादी विवाह में शामिल हो सकते हैं। आप टुडे Bihar News के साथ बने रहें। धन्यवाद।